नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं आपको दशा के फल पढ़ा रहा हूँ। जितने भी ग्रह हैं उनकी दशा कैसी जाएंगी इस बारे में मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। और ग्रह कब फल देते हैं, क्या फल देते हैं, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ लास्ट वीडियो के अंदर। अगर आपने ना देखी हो तो उस लास्ट वीडियो को देख लीजिए, दशाफल अध्याय के नाम से वो वीडियो है, उसके अंदर सब आपको मालूम चल जाएगा। जो बृहद पाराशर के श्लोक उसमें है कि दशा का फल कैसे मिलता है और कितना मिलता है, वो उसके अंदर दिया हुआ है। ज्यादा समय ना वेस्ट करते हुए मैं आपको प्रेजेंटेशन शेयर करता हूं आपसे। ये जो हम बात कर रहे हैं ये विंशोत्तरी महादशा की बात कर रहे हैं और सूर्य के महादशा के फल की बात कर रहे हैं कि सूर्य की महादशा कैसी रहती है और कैसी जाएगी। नॉर्मली जब भी किसी की कुंडली के अंदर सूर्य की ग्रह महादशा आए तो आपको क्या चीज चेक करनी है और आपको कैसे मालूम चलाना है कि सूर्य की महादशा आपकी कैसी जाएगी। तो इसका एक सिंपल प्रिंसिपल है जो बताते हैं, बृहद पाराशर में लिखा हुआ है कि मूल त्रिकोणे स्वक्षेत्रे वा परमोच्चगे, मूल त्रिकोणे स्वक्षेत्रे वा परमोच्चगे, यानी मूल त्रिकोण राशि में हो, स्व क्षेत्र में हो, स्व राशि में हो या उच्च राशि में हो। कौन? सूर्य। सूर्य मूल त्रिकोण राशि में हो, स्व राशि में हो या उच्च राशि में हो, या केंद्र त्रिकोण लाभस्ते, केंद्र त्रिकोण या लाभ भाव में हो। जरूरी है कि केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में होना चाहिए। भाग्य कर्माधि पैरयुते, भाग्य मीन्स भाग्येश, भाग्य भाव के स्वामी और कर्म भाव के स्वामी, उन दोनों के साथ अगर युत है, यानी सूर्य अगर मूल त्रिकोण राशि में है, स्व राशि में है या उच्च राशि में है या केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा हुआ है और भाव भाग्य भाव के स्वामी और कर्म भाव के स्वामी के साथ युक्त है, युक्त है, तो ऐसी दशा में बहुत धन लाभ की प्राप्ति होती है। ऐसी दशा में बहुत धन लाभ की प्राप्ति होती है। अत्यंत राज सम्मान आश्वोदला यकिदिगम सुखम, यानी अत्यंत राज सम्मान मिलता है, अश्व मिलते हैं। अश्व मीन्स घोड़े, घोड़ों की प्राप्ति होती है। उस जमाने में घोड़े लिखा जाते थे, आजकल तो मतलब वाहन हो गए आपके, लग्जरी वाहन, लग्जरी व्हीकल्स हो गए, तो मतलब उसकी प्राप्ति होती है। फिर वो कहते हैं कि सुताधीप समायुक्ते पुत्र लाभम च विन्दति, यानी अगर संतान भाव के स्वामी के साथ हो ऐसा सूर्य, जैसा कि सूर्य के बारे में बताया ऊपर कि मूल त्रिकोण राशि में हो, स्व क्षेत्र में हो, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में हो, अगर संतान भाव के स्वामी के साथ हो तो निश्चित ही पुत्र लाभ होता है सूर्य की दशा में। और यदि धन भाव के स्वामी के साथ हो तो निश्चित ही अश्वों की प्राप्ति होती है, गज प्राप्ति होती है, धन की प्राप्ति होती है। और अगर वो वाहनादीप संबंधे, अगर वाहनाधीप संबंधे मीन्स वाहन भाव के स्वामी यानी चतुर्थ भाव के स्वामी के साथ हो ऐसा सूर्य, तो कई वाहन मिलते हैं, राजा की कृपा मिलती है, राजा के राजा की सेना में आप सेनाधीश बनते हैं। सेनाधीश बनने का मतलब ये नहीं, सेनाधीश बनने का मतलब ये है कि आप किसी कंपनी में सीईओ बन सकते हैं, किसी कंपनी के अंदर आप प्रमोशन ले सकते हैं, बहुत ऊंची पोस्ट पर जा सकते हैं और बलवान और सुखी रह सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट है, तो इसका ध्यान रखना है आपने कि जन्म काल में सूर्य मूल त्रिकोण राशि उच्च राशि में हो, केंद्र त्रिकोण या एकादश भाव में हो, नवमेश या दशमेश के साथ अगर हो, तो सूर्य की महादशा में जातक को अपार धन और अपार सुख की प्राप्ति होती है। इस दशा में जातक उच्च पद की प्राप्ति, राज सम्मान, वाहन लाभ आदि की प्राप्ति करता है। और सूर्य अगर पंचमेश से युक्त हो, ऐसा सूर्य, तो संतान की प्राप्ति, एकादशेश से युक्त हो तो लाभ की प्राप्ति, धनेश से युक्त हो तो धन की प्राप्ति, चतुर्थेश से युक्त हो तो वाहन की प्राप्ति होती है। ये इसमें एक इंपॉर्टेंट है जो सूर्य की दशा के लिए याद रखना है। और अगर इसका विपरीत विपरीत है, जैसे नीचे षडस्के रिफे दुर्बले पाप संयुते राहु केतु समायुक्ते दुस्थान दुपी संयुते, यानी सूर्य इन भावों में ना हो, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में ना हो, मूल त्रिकोण राशि में ना हो, स्व राशि में ना हो, नीच राशि में हो, शत्रु राशि में हो, दुर्बल हो या पाप ग्रहों के साथ बैठा हो, पाप ग्रहों से ग्रस्त हो या पाप ग्रहों से युत हो, उनके साथ हो, तब या राहु केतु समायुक्त, राहु केतु के साथ हो, दूस्थान में हो, तो ऐसे केस में सूर्य की महादशा के अशुभ फल मिलते हैं। ऐसा सूर्य महापीड़ा देता है, धन धान्य का विनाश करता है, राजकोप होता है, घर से बाहर जाना पड़ता है, राजदंड मिलता है, धन का क्षय होता है, ज्वर पीड़ा होती है, मित्रों का विरोध होता है, पितृभय होता है, पितृक्षय होता है इसके अंदर। तो ये एक देख, देने देखने वाली बात है। और बीच में यदि कोई शुभ ग्रह देख रहा है तो कभी-कभी शुभ फल भी मिल जाते हैं। कहने का मतलब यह है कि यदि सूर्य यदि बलहीन होकर छठे, आठवें या बारहवें भाव में बैठा हुआ है आपकी कुंडली में या किसी की कुंडली में भी, नीच राशि में है, पाप ग्रहों से युत है, राहु केतु षष्ठेश या अष्टमेश या द्वादशेश इनके साथ युत हो, तो सूर्य की महादशा में जातक को राजदंड, विदेशवास, अपयश, स्वजनों से विरोध, पितृ कष्ट, घर में अशुभ, चाचा मामा आदि को कष्ट, चिंता, लोगों से अकारण द्वेष होता है। और यदि किसी निर्बल ग्रह के शुभ ग्रह से युक्त दृष्ट हो, बीच बीच में जातक को फायदा भी होता है, यदि किसी शुभ ग्रह से दृष्ट भी है वो ऐसा सूर्य, तो ये अच्छा भी है। सिर्फ पाप प्रभाव में हो तो विपरीत फल ही होते हैं इसके।
इसलिए सूर्य की महादशा के बीच में ये ध्यान में रखना चाहिए कि सूर्य की महादशा देखते वक्त सूर्य कौन से भाव में है, किस राशि में बैठा हुआ है, वो चेक कर लें। अगर अच्छे भाव में है, केंद्र कोण लाभ भाव में है, अच्छी राशि में है, मित्र राशि में है, उच्च राशि में है या स्वयं मूल त्रिकोण राशि में है, तो उसके फल बहुत अच्छे मिलते हैं। इसके विपरीत अगर सूर्य छठे, आठवें और बारहवें भाव में बैठा हो या छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी के साथ बैठा हो या पाप ग्रहों से युत हो, उनसे ग्रस्त हो, तो फल बहुत ही विपरीत मिलते हैं। तो ये था सूर्य की महादशा का फल। आने वाले वीडियो में मैं आपको चंद्रमा की महादशा का फल बताऊंगा, ताकि एक एक महादशा को आप देखते जाएं और याद करते जाएं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। नमस्कार।